नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं S P nine news. स्वागत है आप सभी का aaj ki badi khabar में। बड़ी खबर की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं aparna yadav से। बीजेपी के रथ पर सवार होकर aparna yadav आगे तो बढ़ गई हैं, लेकिन aparna yadav ने पीछे छोड़ दिए हैं कई ऐसी खबरें, और लगातार वो खबरें हैं जो सियासी गलियारों में दिखती नजर आ रही हैं। उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले राजनीतिक माहौल एक और जहां गर्म हो चुका है, वहीं दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि aparna yadav के समाजवादी पार्टी छोड़ने के बाद बीजेपी में आते ही लगातार उनको लेकर और मुलायम परिवार को लेकर खबरें सामने आ रही। जी हां, इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे मुलायम परिवार की बहुओं का वो सच जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे। इसके साथ ही ये भी बताएंगे कि aparna yadav ही नहीं बल्कि कई और मुलायम परिवार की ऐसी आ, महिलाएं हैं जिन्होंने बीजेपी का दामन थामा है। जी हां, ध्यान से सुनिए हमारी इस रिपोर्ट को, देखिए खास रिपोर्ट। aparna yadav के बीजेपी में शामिल होने के बाद एक के बाद एक कई खबरें निकलकर सामने आ रही हैं, और जैसे कि इस रिपोर्ट में हम आपको बता ही रहे हैं मुलायम परिवार की बहुओं से जुड़ा बड़ा सच। पहला है dimple yadav. dimple yadav मुलायम सिंह यादव की बड़ी बहू और सपा प्रमुख अखिलेश यादव की धर्मपत्नी है। डिम्पल शादी से पहले बिष्ट हुआ करती थी। वो उत्तराखंड के रिटायर्ड भारतीय सेना कर्नल आर एस रावत और चंपा रावत की बेटी हैं। डिम्पल को घुड़सवारी का शौक रहा है। उनका और अखिलेश का प्रेम विवाह हुआ था। इस शादी से दोनों के तीन बच्चे हैं। aparna yadav. aparna yadav मुलायम सिंह यादव के छोटे बेटे प्रतीक यादव की पत्नी हैं। अपर्णा वरिष्ठ पत्रकार व सूचना आयुक्त रहे अरविंद सिंह बिष्ट की पुत्री हैं। मतलब यह कि अपर्णा भी ठाकुर खानदान से हैं। प्रतीक यादव मुलायम सिंह यादव की दूसरी पत्नी साधना के पुत्र हैं और इसी वजह से कहा जाता है कि प्रतीक और अखिलेश में बनती नहीं है। अपर्णा प्रतीक को शादी से एक बेटी भी है, राजलक्ष्मी यादव। राजलक्ष्मी यादव सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव के छोटे भाई शिवपाल यादव के बेटे आदित्य यादव की पत्नी है। राजलक्ष्मी के पिता संजय सिंह भी राजपूत घराने से हैं। राजलक्ष्मी की माता शारदा कुंवर सिंह राजपूताना मेहर स्टेट की राजकुमारी थी, तो वहीं राजलक्ष्मी के नाना राजा कुंवर नारायण सिंह जुदेव तीन बार एम एल ए रह चुके हैं। राजलक्ष्मी और आदित्य की लव मैरिज हुई थी। राजलक्ष्मी यादव मुलायम की एक और बहू का नाम राजलक्ष्मी है, हालांकि वो जन्म से ही यादव है। दरअसल हम यहाँ बात कर रहे हैं बिहार के पूर्व सी एम और राजद प्रमुख लालू की सबसे छोटी बेटी राजलक्ष्मी की, जिनकी शादी मुलायम के पोते तेज प्रताप से हुई है। ऋचा यादव। ऋचा यादव मुलायम के चचेरे भाई रामगोपाल यादव के छोटे बेटे अक्षय यादव की पत्नी हैं और पेशे से एम बी बी एस डॉक्टर हैं। आमतौर पर राजनीति से दूर रहने वाली ऋचा यादव अक्सर पति के साथ पारिवारिक कार्यों में जरूर पति संग दिखाई पड़ती हैं। दोनों को शादी से एक बेटी भी है।
देखा आपने हमारी खास रिपोर्ट जिसमें हमने आपको एक एक सच बताया। दरअसल ये देखा जा रहा है कि इस वक्त अखिलेश यादव के होश उड़ते नजर आ रहे हैं। यूपी चुनाव से पहले aparna yadav ने बीजेपी का दामन क्या थाम लिया। अखिलेश को डर सता रहा है कि कहीं उनके हाथ से यादव वोट बैंक न निकल जाए। उनको यह डर सता रहा है कि कहीं उनके हाथ से जो सत्ता है, जो देख रहे हैं सत्ता पाने का जो हक है वो ना निकल जाए, क्योंकि मौजूदा समय के अंदर ये देखा जा रहा है कि बहुत बारीकी से नजर बनाए हुए थे अखिलेश यादव, बहुत सोच समझकर काम कर रहे थे। वो चाह रहे थे कि किसी भी तरह से जो है इस बार यूपी चुनाव में जीत हासिल की जाए, लेकिन वो कहावत है ना कि सौ सुनार की और एक लुहार की, और आखिरी चोट जो बीजेपी ने मारी है, ना सिर्फ मुलायम परिवार टूट रहा है बल्कि ये भी देखा जा रहा है कि अखिलेश यादव अब बैकफुट पर आ गए। अखिलेश यादव ये तय नहीं कर पा रहे कि वो परिवार के कलह को सुलझाएं, जो खबरें लगातार सुर्खियों में बनी हुई है उसका जवाब दें, या चुनाव में क्या रणनीति बन रही है उसका जवाब दें। अखिलेश इस वक्त फंस चुके हैं, लेकिन देखना होगा क्या सत्ता हासिल कर पाएंगे अखिलेश यादव। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले इजाजत दीजिए, नमस्कार।